तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही आसान तरीके से मटन बनाने जा रहे हैं, जो आप Pressure cooker में बना सकते हैं। बहुत आसानी से आप इसे बना सकते हैं और टेस्ट में ये इतना बढ़िया बनता है। तो एक बार आप इसको बना के ज़रूर देखें, आपको बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ मैंने लिया है हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर लिया है, टू एंड हाफ़ टी स्पून यहाँ पे लिया है red chilli powder, two teaspoon यहाँ पे मैंने लिया है धनिया पाउडर और वन टीस्पून यहाँ पे लिया है गरम मसाला पाउडर। तो यहाँ मैं बेसिकली एक मसाला तैयार करना है। तो यहाँ मैंने गरम मसाला डाल दिया है और हाफ़ कप मैं इसमें पानी डाल दूँगी। यानी आप कोई भी एक कटोरी सेट कर लें, उसमें आप मसाले डालें और उसका हाफ़ कटोरी आप पानी डालें। तो यहाँ पे इसको अच्छे से यहाँ पे इसका घोल तैयार कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने घोल जो है वो तैयार कर लिया है। मसाले जो हैं वो अच्छे तरीके से आपस में मिल जाने चाहिए। तो ये घोल तैयार है, इसको साइड में रखते हैं। Pressure cooker चढ़ा लिया है गैस से मैंने, इसमें डाल रही हूँ छः बड़े चम्मच यहाँ पे डाल रही हूँ मैं सरसों का तेल। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं बनाने के लिए, वैसे सरसों के तेल में इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। तो यहाँ मैंने दो सिनेमन स्टिक लिया है, छः मैंने लौंग ली है, पाँच मैंने हरी इलायची, तीन मैंने काली, तीन मैंने यहाँ पे लिया है बड़ी इलायची काली वाली और तीन यहाँ पे मैंने तेज़ पत्ता लिया है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है, क्रैकल हो गया है अच्छे से यहाँ पे ये। और इसी के साथ यहाँ मैंने सात मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं जिसको मैंने स्लाइसेस में कट किया है। तो प्याज मैं यहाँ पे सारा डाल दूँगी। एक बात को आपको यहाँ पे अच्छे से ध्यान रखना है कि तेल जब आपका अच्छे से गर्म हो जाए तभी इसमें आपको ये जो हमने खड़े मसाले डाले हैं वो डालना है और फिर प्याज डालना है। तो प्याज को हम यहाँ पे ब्राउन कर लेंगे। तो यहाँ मैंने अभी फ्लेम को हाई पे रखा हुआ है। तो देखिए प्याज जो है हल्का यहाँ पे ब्राउन हो गया है। इसी के साथ अब यहाँ पे दो बड़े चम्मच डाल रही हूँ मैं अदरक लहसुन का पेस्ट। तो इसको भी मैं यहाँ पे थोड़ा सा भून लूँगी एक मिनट के लिए। तो फ्लेम इस टाइम मैंने यहाँ पे मीडियम पे कर लिया है। तो यहाँ पे पहले इसको भून लेते हैं ताकि इसका कच्चापन भी निकल जाए। तो देखिए यहाँ भून लिया है और यहाँ जो हमने मसाला तैयार करके रखा था वो मैं सारा इसमें डाल दूँगी अब। तो मसाले को यहाँ पे हमें भुनना है, तो मसाले को यहाँ पे पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो चलिए इसको मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा सा इसको भून लेंगे। थोड़ा सा इसमें तेल जो है, मसाला जो है वो छोड़ने लग जाए तो हमें इसको तब तक भूनना है। तो यहाँ हम ढक के पका लेंगे जब तक मसाला तेल ना छोड़ दे, अच्छे से पक ना जाए। तो मसाले ने यहाँ पे देखिए तेल छोड़ दिया है। तो एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं पहले।
तो यहाँ देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये मसाला मैंने लो फ्लेम पे भुना था। अब यहाँ पे मैंने लिया है वन एंड हाफ़ के जी यहाँ पे मटन लिया है। तो यहाँ पे मैं सारा जो मटन है डाल दूँगी। मटन आपको यहाँ पे एकदम फ्रेश लेना है, क्योंकि जब आप मटन को पकाएंगे तो फ्रेशनेस पर निर्भर करता है कि कितनी देर वो कुकर में पकेगा। तो यहाँ पे देखिए एकदम मैंने फ्रेश मटन लिया है। तो इसको यहाँ पे अच्छे से भुनना है, हमें 10 मिनट हाई फ्लेम पे इसको भुनना है, बीच बीच में चलाते हुए अच्छे से। तो पहले मैं यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ, फिर इसके बाद मैं इसको 10 मिनट अच्छे से भून लूँगी। तो यहाँ देखिए 10 मिनट मैंने हाई फ्लेम पे इसको भुना है। अब मैं यहाँ पे नमक डाल रही हूँ। तो नमक मैं यहाँ पे टू टीस्पून डाल रही हूँ, यानी दो चम्मच, दो छोटे चम्मच डाल रही हूँ। आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। तो एक बार फिर इसको अब मैं लो टू मीडियम फ्लेम पे भूनूंगी दस मिनट के लिए फिर दोबारा से। तो दस मिनट मैंने इसको हाई फ्लेम पे भुना और दस मिनट में अब इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे भुना मैंने इसको। इसके बाद मैं यहाँ पे हाफ़ कप डाल रही हूँ, अच्छे से बीट किया हुआ दही डाल रही हूँ, यानी आप चार बड़े चम्मच यहाँ पे दही डाल रहे हैं इसमें। तो यहाँ पे मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसको भी हमें अच्छे से पकाना है दही को, जब तक दही भी जो है मसालों के साथ अच्छे से मिल ना जाए। तो यहाँ पे पहले मैं इसको अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसको ढक के पका लेंगे ताकि दही भी जो है वो अच्छे से पक जाए। अब इसमें मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ। कलर के लिए डाली जाती है, इससे तीखापन नहीं आता, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। जो हम रेस्टोरेंट वगैरह में खाते हैं ना, वो जो कलर आता है रेड कलर का, वो इसी से ही आता है। तो ये आपको डालना नेसेसरी इतना नहीं है, अगर आप डालेंगे तो कलर बहुत अच्छा आ जाएगा, है तो ज़रूर डालिएगा, नहीं है तो अवॉइड कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने इसमें डाल दिया है और कलर देखिए कितना बढ़िया आ गया है और अच्छे से मिक्स भी कर दिया है। तीन ग्लास अब इसमें पानी डाल रही हूँ मैं। तो यहाँ पे मैं तीन ग्लास पानी डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दो ग्लास मैंने भी डाल दिया है, फिर मिक्स कर लूँगी, इसके बाद मैं एक ग्लास और डालूँगी, क्योंकि हमें मटन को अभी विसल लगानी है, यानी इसमें सीटी लगानी है। तो ये देखिए एक गिलास पानी मैंने इसमें और डाल दिया और इसको अच्छे से एक बार फिर से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब ढक्कन लगा के यहाँ पे मैं चार विसल लगाऊंगी, मीडियम फ्लेम पे इसको हमें विसल लगानी है। तो इसमें चार विसल लग गई है। तो ये देखिए अब मैं यहाँ पे इसको एक बार चला लेती हूँ। अगर आपका मटन जो है चार विसल में नहीं पक रहा है तो आप एक विसल दो विसल और लगा सकते हैं। तो ये बर्तन पे भी निर्भर करता है और आपकी मटन की फ्रेशनेस पे भी। अब यहाँ टू टीस्पून यहाँ पे मैं डाल रही हूँ गरम मसाले, यानी दो छोटे चम्मच यहाँ पे मैं गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ। तो ये लास्ट में डालें आप, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इससे। और एक बार इसको अच्छे से चला लें। तो यहाँ देखिए मैंने इसको अच्छे से चला लिया है।
तो मटन जो है यहाँ पे अब मैं इसको ढक के थोड़ी देर पाँच मिनट मैंने पकाया तो देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया। अब यहाँ पे मैं फ्रेश कोरिएंडर लीव्स डाल रही हूँ, यानी धनिया पत्ती डाल रही हूँ बारीक कटी हुई। और अब क्या करना है, यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर दूंगी। तो यहाँ बीच में मैं कटोरी रख रही हूँ और इसके अंदर मैं डालूँगी, यहाँ पे मैंने कोयला लिया है तो उसको मैंने अच्छे से गरम कर लिया था गैस पे और इसके साथ में इसके ऊपर डाल रही हूँ हाफ टी स्पून इसमें डाल रही हूँ देसी घी। तो देसी घी डालिएगा, बहुत बढ़िया स्वाद आता है उससे। अब इसको मैं जो ढक्कन है कुकर का उसको बंद कर दूंगी और इसको 10 मिनट तक ऐसे ही रहने देंगे ताकि जो स्मोकीनेस है वो मटन में बहुत बढ़िया से आ जाए। तो उसको 10 मिनट में ढक के रखती हूँ। गैस को मैंने बंद कर दिया है क्योंकि मटन जो है बेसिकली तैयार हो गया है, बस इसको हम स्मोकी फ्लेवर दे रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ये तैयार हो चुका है। तो ये मैं कोयला जो है अब निकाल लेती हूँ और मटन बन के तैयार है। तो चलिए इसको अब सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया मटन बन के तैयार हुआ है। एक बार ज़रूर ट्राई करें, कोई इसको बनाना मुश्किल नहीं है। तो ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। ऐसा नहीं है कि पहले आप इसको उबालेंगे फिर बनाएंगे, कई लोग इसको पहले उबालते हैं उसके बाद बनाते हैं। तो एक बार इस तरीके से ही बना के ट्राई करें। और कई लोग मुझसे ये भी कहते हैं कि मैम मटन में या चिकन में दही डलता है, तो हाँ बिल्कुल डलता है और इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो एक बार इसको ट्राई करें, आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो रेसिपी अगर आपको अच्छी लग रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में मेरे को ज़रूर लिख के बताएँ कि आपको रेसिपी कैसी लगी। Thank you.